हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने लाई हूँ होली की एक स्पेशल रेसिपी और जिसका नाम है, आप सभी जानते होंगे होली की स्पेशल रेसिपी है गुजिया। तो ये बनाना शुरू करते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ इसके लिए मैंने क्या लिया है। देखिए, ये मैंने लिया है Khoya, कम से कम 300 ग्राम के करीब Khoya है। इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है फ्रेंड्स। इसे काटने का पर्पस ये है कि ये अच्छे से भुन जाएगा। अब मैंने लिया है एक नॉन स्टिक फ्राई पैन और इसमें मैं इस, इसको ट्रांसफ़र कर दूँगी खोए को और इसे हम लोग हल्की हल्की आंच पर, बिल्कुल आपने फ्लेम को लो रखना है फ्रेंड्स, और इसे हमने अच्छे से भुनना है। तो ये देखिए, मैंने फ्लेम को बिल्कुल लो रखा हुआ है और इसे अब मैं भून रही हूँ। अच्छा, खोए को बहुत ज़्यादा मत भुनिए, क्योंकि खोए को बहुत ज़्यादा भुनेंगे तो तलते समय जब हम गुजिया को तलते हैं तो उस समय भी ये काफ़ी हद तक जो है भुन जाता है। तो देखिए, हल्के हल्के हमने इसे भुनना है, बहुत ज़्यादा भुनने पर इसका घी सारा निकल जाएगा फ्रेंड्स। तो हमने इतना ही भुनना है इसे कि ये हल्का सा अपना कलर चेंज कर ले, पिंकिश कलर में आ चुका है। अब मैं इसको ट्रांसफ़र कर देती हूँ एक प्लेट में। और उसके बाद मैंने इसको प्लेट में ट्रांसफ़र इसलिए किया है क्योंकि ये हल्का सा ठंडा भी हो जाएगा। तब तक हम क्या तैयारी कर लेते हैं, देख लेते हैं। तो मैंने लिया है दो cup के करीब Maida और इस दो cup का Maida हमने लिया है। इसे हमने गूंदना है। पहले आप मैदे को गूंद लीजिए क्योंकि उसे रेस्ट करने के लिए टाइम देना पड़ता है, ठीक है। और साथ साथ में मैंने तैयारी करनी है, थोड़े से काजू लिए हैं, थोड़े से मैंने लिए सूजी, और ये मैंने लिया है बादाम, पिस्ता, उसके बाद ये मैंने khas khas पॉपी सीड्स लिए हैं, और थोड़ा सा घी लिया है मैंने, गाय का देसी घी है ये, तो मैंने वो लिया हुआ है फ्रेंड्स। और थोड़ी सी इलायची, जो जितना भी आप खाना चाहें, अगर नहीं पसंद हो रहने दीजिए। और अब उसके बाद हम क्या करेंगे, पहले हम आटा लगा के रख लेते हैं ताकि उसे रेस्ट करने के लिए टाइम भी मिल जाए। तो मैंने ये आटा लिया है, और सॉरी Maida लिया है, और दो cup Maida मैंने आपको बताया था। इसमें घी डाल रही हूँ मैं। घी मतलब इससे डालते हैं हम लोग कि अच्छा मोइन हो जाता है, khas khas हो जाता है बाहर से, जो आपके गुजिया का जो बाहर का टेक्सचर होता है वो। ये हल्का सा मैं इसमें नमक डाल रही हूँ फ्रेंड्स, और अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट मुझे अच्छा लगता है तो मैं इसमें डालती हूँ। हल्का सा मैंने नमक डाला और गुनगुने पानी को लेकर हमें इसे आटा लगा के तैयार करना है फ्रेंड्स।
उसके बाद देखिए मैंने ये आटा लगा के तैयार कर लिया, इसे हल्का हल्का घी लगा के मैं इसे ढक के रख दूँगी, ठीक है। दूसरी तरफ मैंने उसी फ्राई फ्राई पैन को लिया है जिसमें मैंने Khoya जो है भुना था, तो मैंने इसमें हल्का देसी घी, एक चम्मच के बराबर देसी घी डाला है और ये मैंने डाल दिया आधे कटोरी सूजी, ठीक है, बारीक सूजी है ये। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो उसे हल्का सा दरदरा पीस लें। उसके बाद जो मैंने अपने काजू, बादाम, पिस्ते और पॉपी सीड्स लिए थे उनको मैं धीरे धीरे डालना शुरू करूँगी। इसी में मैंने फ्रेंड्स Chooti ilaichi भी डाल दी है जिससे इसका फ्लेवर अच्छा है, साथ साथ में भुन भी जाए। ये देखिए हल्का सा मैंने मैंने साबुत ही डाल दिया था, और जब ये भुन गई तो ये इस तरीके से आराम से टूट रही क्योंकि ये अब थोड़ी फ्लेवर ले चुकी है। ठीक है, उसके बाद देखिए ज़्यादा आपने सूजी को भी नहीं भुनना है हल्का हल्का हमने इसे भुना है, अच्छी खुशबू आने लगी है। फिर मैंने इसमें डाल दिया है अपनी खसखस यानी कि पॉपी सीड्स। ठीक है, वो फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया फ्रेंड्स, क्योंकि पॉपी सीड्स जो है गरम सूजी में ही भुन जाएगी। ठीक है, और मैंने ड्राई फ्रूट जो है वो अच्छे से चॉप कर लिए थे तो वो डाल दिए मैंने। और अभी मैंने फ्लेम को ऑन नहीं किया है दोबारा से, क्योंकि ये गरम है सूजी और गरम सूजी में ही अच्छे से भुन जाएगा। अब मैंने हल्का हल्का इसमें ड्राई कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा भी लिया है, वो भी डाल दिया है। अपनी इच्छा अनुसार आप कितना भी डाल सकते हैं। और ये मैंने जो थोड़ा सा ठंडा कर लिया, उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया खांड। आप चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो गरम गरम में आप लोग खांड या चीनी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो वो चाशनी छोड़ देगा। इसे हमें थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ही डालना है। और दूसरी तरफ मैंने लिए कढ़ाई और उसमें मैंने डाल दिया है तेल। इसे हम गर्म होने देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और अब उसके बाद देखिए हमें गुजिया बनाने की ऐसे सांचे जो है वो बाज़ार में बड़ी आसानी से मिल जाते हैं, तो आप कैसा भी सांचा ले सकते हैं। तो मैंने इस तरीके का एक सांचा लिया हुआ है फ्रेंड्स। और अब मैंने अपने Maida से जो है राउंड राउंड गोलियाँ तैयार कर दी हैं और मैंने रोटी की तरह इसे बेल लिया है, जो कि सांचे से थोड़ा सा बड़ा आएगा। इतना आप रोटी का आकार के हिसाब से बेल लीजिए, ठीक है। नीचे की तरफ प्रेस करते बीच में से आपको उठा हुआ नहीं रखना, बीच में से आपको नीचे से हल्के हाथ से प्रेस कर देना है। और जितना हमने बैटर बनाया है वो इसके अंदर हम डालते जाएंगे फ्रेंड्स। और ये बैटर मैंने इसमें डाल लिया है। अब मैंने कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है, इसके मैं जो ये चारों तरफ के कोने हैं इनमें मैं ये पानी लगा दूंगी, जिससे कि अच्छे से ये स्टिक हो जाए, चिपक जाए। और उसके बाद जो ये इसको आराम से आप लोग इस तरीके से दबा दबा के बंद कर लीजिए। एक्स्ट्रा जो भी आपको दिख रहा है वो पार्ट आप निकाल लीजिए इस तरीके से। तो ये देखिए आराम से ये निकल जाता है और धीरे से आप इसे खोलिए तो ये आपकी बढ़िया फर्स्ट क्लास गुजिया बन करके तैयार हो गई है फ्रेंड्स। इसी तरीके से हम और भी गुजिया बना लेंगे। तेल हमारा हो चुका है गरम। हमें तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना फ्रेंड्स, मैं पहले ही बता रही हूँ आपको, क्योंकि उससे क्या होगा कि आपकी गुजिया ऊपर से पक जाएंगी और नीचे से कच्ची रह जाएंगी। ये देखिए मैंने तैयार कर ली अपनी गुजिया। तो हम अब क्या देखेंगे, अपने टेम्परेचर देखेंगे, जो हमारा घी का है वो कितना होना चाहिए। इतना होना चाहिए कि मैं डालूं और हल्के हल्के बबल्स इसमें आए। और अगर आपका तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है तो आप इसको फ्लेम को जो है बंद कर दीजिए और गर्म तेल में ही आपको हल्के हल्के जो है डाल के रखने हैं। इस, इसका पर्पस मैंने आपको बता दिया है। बहुत ज़्यादा करेंगे ऊपर से कच्चे नहीं रहेंगे, देखिएगा बड़े पक गए हैं, लाल हो गए हैं, लेकिन अंदर से कच्चे रहेंगे। तो अगर आपका जो तेल है बिल्कुल लो फ्लेम पे आप रखेंगे तो कड़कड़े बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो आपको अपनी फ्लेम को इस तरीके से मैनेज करना है फ्रेंड्स कि आपके फ्लेम में इस तरीके से बबल्स आते रहेंगे तो आप समझ जाइए ना ये तेल बहुत ज़्यादा गर्म है, ना ये तेल बहुत ज़्यादा ठंडा है, ठीक है। और आपकी कोई भी गुजिया अगर इसमें फट जाती है फ्रेंड्स तो उसे तुरंत आप डिस्कार्ड कर लीजिए, बाहर निकाल लीजिए, अदरवाइज़ आपका तेल जो है बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। ये देखिए अब इसने अच्छा कलर छोड़ लिया है और ये आपको दिख भी रहा होगा कि बिल्कुल जो है ब्राउनिश कलर में आ चुकी है। तो अब मैं इसे बाहर निकाल दूँगी, ठीक है। फिर मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ कि कैसे लग रही है।
तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी टेस्टी सी गुजिया तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स, प्लीज़ इसे ट्राई करिए और अपने कमेंट्स मुझे लिख कर ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching my video. Please इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।